हाय एवरीवन, आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चंस से भरी होने वाली है, तो आई रिक्वेस्ट कि एंड तक देखना और like share comment subscribe ज़रूर करना। और अगर आपके मन में भी ऐसे सवाल उठ रहे हैं तो comment सेक्शन में ज़रूर बोलना। आज की वीडियो है दीपक वर्मा के बारे में, Sagar Tiwari के बारे में, कि दीपक वर्मा इतनी सारी वीडियोस बनाते हैं एंड आजकल बहुत ट्रेंडिंग चल रहा है, उनके कमेंट्स भरे रहते हैं कि हॉन्टेड स्कूल जाओ और वो सब रिकॉर्ड करो, वहाँ पे एक्टिविटीज़ होती हैं, एनर्जीज होती हैं। तो अगर आप देखें तो एक तरफ है दीपक वर्मा, जिनको कभी भी कोई भी एक्टिविटी नहीं नज़र आई है, वो इतनी बारी जा चुके हैं, वो अकेले भी गए हैं, लेकिन उनको कुछ नहीं दिखा। लेकिन एक ऐसी वीडियो क्लिप है जब मैं देख रही थी तो मुझे कुछ ऐसा मिला, तो ये देख लो स्लो मोशन में। तो इसको देख के आप क्या बोलोगे कि ये किस चीज़ की शैडो है? शैडो है, एनर्जी है, क्या है, I don't know. And बहुत लोगों ने इस वीडियो के नीचे comment किया है कि आपके टाइम स्टैम्प दे के comment किया है कि आपके इस वीडियो में कुछ ऐसा गया है आपकी साइड से। मुझे कहीं ना कहीं लग रहा है कि ये शायद कैमरा मैन की शैडो हो सकती है। I don't know guys, comment section में बताना ये देख के। और दूसरी तरफ Sagar Tiwari हैं जिन्होंने ईएमएफ मीटर लेके पूरा किया है और उनको प्रॉपरली फील हुई है चीज़ें, उनको गर्मी लगी है, जो एक साइन है कि आपके पास कोई एनर्जीज घूम रही हैं या कुछ भी। और उन्होंने ईएमएफ मीटर पे भी दिखाया है, लाइट ऑफ करके भी दिखाया है कि कंटिन्यूसली ब्लिंक कर रही थी लाइट।
मैं चाहता हूँ कि ये वीडियो आप पूरी देखना, क्योंकि जो मैंने यहाँ पे एक्सपीरियंस किया मुझे खुद डर लगा।
ओ माय गॉड,
कि हमारे पास है, मैं दूर भी हूँ इनसे, फिर भी ये मेरे पास है। मैं शायद
एंड जो भी सागर पूछ रहे थे उनसे, बच्चों से जो भी पूछ रहे थे, उनका सबका जवाब उस ईएमएफ मीटर लाइट जो थी उसके थ्रू आ रहा था। लाइट्स कंटिन्यूसली ब्लिंक कर रही थी। तो मुझे ये नहीं पता कि कौन सच है कौन झूठ है, क्या है या कितनी मिली भगत है कितनी नहीं है, लेकिन मैं बस इतना जानना चाहती हूँ कि जो दीपक वर्मा के वीडियोस में बहुत कुछ चीज़ें आती हैं सामने, लेकिन वो इग्नोर कर देते हैं। जैसे कि एक और वीडियो आया था उनका, ओढ़ी भवन में उन्होंने शूट किया था दिन में, एंड उनके वीडियो में एक दरवाज़ा खुलता है and we don't see any person there. So ये पहले क्लिप देख लो।
सुनाई दी? ये तो वही फेक हॉन्टेड वालों की तरह हो गया भाई कि आवाज़ें आने लगी। और ये।
तो इस क्लिप में आपने देखा होगा कि वो जो दरवाज़ा है वो खुला है और उन्होंने साफ क्लियरली इग्नोर कर दिया है। तो ये सब जानना चाहते हैं कि वो ऐसा क्यों कर रहे हैं, वो जवाब क्यों नहीं देते हैं चीज़ों को। अगर उनको लगता है कि ये सिर्फ हवा की वजह से हुआ है तो वो बता सकते हैं कि ये हवा की वजह से है। लोग बहुत कमेंट्स भरे रहते हैं उनके कमेंट्स में कि इस टाइम स्टैम्प पे आपका दरवाज़ा खुला है लेकिन वहाँ पे कोई दिख नहीं रहा है, तो वो इस बातों का जवाब क्यों नहीं देते हैं बिल्कुल। और दूसरी तरफ अगर आप Sagar Tiwari का देखेंगे तो वहाँ पे आपको दिख जाएगा कि वो हर चीज़ का, अगर वो वीडियो में नहीं बता पाते हैं तो वो अपने comment सेक्शन में एक comment डाल देते हैं जहाँ पे वो क्लियर हो जाता है कि अगर कोई और इंसान दिख भी रहा है तो वो कौन है। लेकिन दीपक वर्मा के उसमें नहीं बताया जाता है। और ऐसे बहुत सवाल हैं जो लोग जानना चाहते हैं, मैं भी जानना चाहती हूँ कि ऐसा क्यों होता है। अगर है तो फिर आपको बताना चाहिए, अगर नहीं है तो भी बताना चाहिए कि नहीं वो हवा से हुआ है। लेकिन मुझे नहीं लगता कि वो हवा से हुआ है, क्योंकि हवा इतनी तेज़ नहीं चल रही थी ना, उन्होंने ऐसा कभी जिक्र किया वहाँ पे पूरी वीडियो में कि हवा इतनी तेज़ चल रही है। और अगर चल भी रही है तो उनको बताना चाहिए कि नहीं हवा चल रही थी, ये ऐसा नहीं है। एक तरफ एक दोस्त जो है वो प्रॉपरली दिखा रहा है कि कुछ नहीं है हॉन्टेड स्कूल में, दूसरी तरफ जो है वो दिखा रहा है कि है। तो हम क्या करें? और एक रिक्वेस्ट मेरी ये भी है गाइस कि एक लोकेशन पे बार बार भेज रहे हो आप उनको, तो और बहुत लोग, तीन लोग तो बार बार जा ही रहे हैं, एक ओम व्लॉग्स, एक Sagar Tiwari और The Real One. बार बार एक channel पे एक ही लोकेशन पे की वीडियोस आ रही हैं और किसी का कुछ आता है, किसी का कुछ आता है। अब हम इससे क्या समझें कि ईएमएफ मीटर नहीं चल रहा है या किसी का ख़राब है या कोई झूठ दिखा रहा है, फेक दिखा रहा है, क्या दिखा रहा है? ये पूरी जितने भी लोग हॉन्टेड चैनल्स को फॉलो करते हैं वो सब जानना चाहते हैं दीपक वर्मा से कि जितनी भी एक्टिविटीज़ आपको दिखती हैं आप उनको इग्नोर कर देते हैं या फिर आपको लगता है कि वो हुई नहीं है या फिर क्या है। अगर हुई है तो आपको बता देना चाहिए। और यही सेम, ये खाली इन दो दोस्तों की कहानी नहीं है, ये उनकी भी कहानी है। ओम व्लॉग्स करके एक और channel है, मैंने पहले भी एक वीडियो डाला हुआ है, आप जाके देख सकते हो मेरे channel पे, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी। तो उस channel पे भी शमशान घाट की एक वीडियो है जो Sagar Tiwari ने करी है और ओम व्लॉग्स ने करी है। तो ओम व्लॉग्स तीन बारी गए हैं और तीनों बारी उनको ईएमएफ मीटर पे भूत दिखा है, उनको लिटरली दिखा है, मतलब ब्लिंक कर रही है लाइट, उनको दिखा भी है, आवाज़ें आई हैं, बच्चों के रोने की आवाज़ें आई हैं। लेकिन Sagar Tiwari को वो मेरे ख्याल से दो बारी गए हैं और उनको नहीं दिखा। एक बारी वो बिना ईएमएफ मीटर के गए हैं, दूसरी बारी वो ईएमएफ मीटर के साथ गए हैं और तीसरी बारी वो उन्होंने जो आसपास के लोग रहते हैं उनसे पूरी वीडियो बनाई है कि उनको कभी कुछ दिखा है, आवाज़ें सुनाई दी हैं या नहीं दी हैं। एंड लिटरली लोगों ने मुंह पे क्लियर करके बोला है कि नहीं, हमें कुछ नहीं दिखा है, हम इतने सालों से रह रहे हैं, हम 20 साल से यहाँ पे रह रहे हैं, कोई 25 साल से रह रहा है, कोई इतना बुजुर्ग है जो वहाँ पे रह रहे हैं, उनकी पूरी ज़िंदगी वहाँ पे कटी है, लेकिन उन्होंने बोला नहीं, उनको कुछ नहीं दिखा है। तो इसका मतलब हम क्या समझें, कौन सच बोल रहा है, कौन झूठ बोल रहा है? ऐसे तो ओम व्लॉग्स भी उन्होंने लिटरली क्लिक बेट वाला अपना थंबनेल भी लगाया, ये देख लो, क्लिक बेट वाला थंबनेल लगाया है ताकि लोग उसको देखें कि my last video on YouTube. उन्होंने बोला कि अगर यहाँ पे मुझे कोई भी ब्लिंक नहीं हुई लाइट तो मैं youtube छोड़ दूंगा, लेकिन उनकी हुई ब्लिंक, मुझे नहीं पता कैसे हुई। तो आप लोग मुझे comment सेक्शन में बताओ कि आपको क्या लगता है कि कौन सच बोल रहा है कौन नहीं। और अगर आपको इन सब के जवाब भी चाहिए, आपके माइंड में बहुत सारे जवाब होंगे, क्वेश्चंस होंगे कि दीपक वर्मा के साथ एक्टिविटीज़ हुई हैं, जो मैंने क्लिप्स दिखाई हैं उनके बारे में भी होंगे, तो आपको क्या लगता है कि वो सच है, झूठ है, क्या है? अगर आपको जवाब चाहिए तो आप प्लीज़ comment सेक्शन में बताओ ताकि ये वीडियो उनके पास जाए और सबको पता लगे। इनफैक्ट उनके जो हेटर्स हैं उनको भी ये बात पता चले कि वो सच बोलते हैं या झूठ बोलते हैं, क्या चल रहा है ये। वैसे ही जो Sagar Tiwari के फैंस हैं वो लोग भी ये जानना चाहते हैं, सब जानना चाहते हैं कि दीपक वर्मा ऐसी चीज़ें घुमाते क्यों हैं, क्यों उनको जवाब देने में दिक्कत आती है। वो सब जानना चाहते हैं, मैं भी जानना चाहती हूँ। मैं किसी को गलत नहीं बोल रही हूँ, मैं किसी को गलत बताना भी नहीं चाहती हूँ, मैं कोई नहीं होती हूँ गलत बताने वाली, लेकिन ये बस एक सवाल है जो मेरे मन में उठा है तो मैं ये पूछना चाहती हूँ। अगर आप लोगों के भी मन में है कुछ ऐसा तो प्लीज़ comment सेक्शन में पूछो ताकि वो लोग जवाब दें, वो मजबूर हों जवाब देने पे। दीपक वर्मा जवाब दें हमें कि क्या सच है और क्या झूठ है। आज की वीडियो में इतना ही, कुछ और इंटरेस्टिंग लेके आऊँगी, तो please like, share, comment and subscribe.